मैम, इनका प्रश्न है कि बच्चों के साथ माता-पिता का कम्युनिकेशन बहुत रहता है, लेकिन 10-12 वर्ष की आयु के बाद एकदम से पेरेंट्स और चिल्ड्रन के बीच में एक गैप आ जाता है। तो ऐसा क्यों? क्यों पेरेंट्स और चिल्ड्रन एक दूसरे को समझने में कमज़ोर साबित होते हैं?
दस बारह साल तक पेरेंट्स भी समझते हैं कि ये बच्चे छोटे हैं तो उनके साथ वो उन्हीं के तरीके से चलना शुरू हो जाते हैं। परंतु जैसे जैसे वो बड़े होते हैं, पेरेंट्स के अंदर भी कुछ अपने ईगो स्टैंड आ जाता है और जिसके कारण से वो बच्चों को भी नहीं समझ पाते। बच्चे भी धीरे धीरे बड़े होते हैं, समाज में और चीज़ें भी देखते हैं, वो भी कुछ उनकी भी एक्सपेक्टेशन हो जाती है पेरेंट्स से भी, और पेरेंट्स की भी बच्चों से एक्सपेक्टेशन हो जाती है। दोनों के पास कहीं ना कहीं ईगो आती है। इस स्टेज में, ऐसी स्थिति में, इस समय में सबसे बेस्ट तरीका क्या है? अभी तक तो हम बच्चों को समझा रहे थे, बातचीत कर रहे थे, उनको छोटा समझ कर कर रहे थे, पर जब जैसे जैसे बच्चे बड़े होते चले जाते हैं, हम उनके साथ अगर एज ए फ्रेंड रहेंगे, दोस्त बन के रहेंगे, तो हम उनके पास जो भी कुछ आ रहा है उसका भी हम उनको सलूशन दे सकते हैं और अपनी बात भी हम आराम से उनके साथ कर सकते हैं। इसलिए उस समय जब 10-12 साल के बच्चे हो जाए तो हमें दोस्ती की तरह अपने बच्चों के साथ ट्रीट करना चाहिए, ताकि उनके पास जो उनके अंदर उनकी जो भी स्वभाव है या जो कुछ भी वो करना चाहते हैं उसको आप भी समझ सकें और वो भी आपकी आवाज़ को सुन पाए। जी,
जी मैम, जैसे कि बात हो रही है बच्चों की, तो यहाँ पर मैं ये जानना चाहूँगी कि बच्चों के लिए ध्यान कितना ज़रूरी है? क्यों हमें ध्यान की जागरूकता बच्चों तक पहुँचानी चाहिए कि बचपन से ही ध्यान वो शुरू कर दें?
बच्चों के लिए ध्यान इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है तो उसके बाहर के समाज की जो चीज़ें हैं, जो बाहर समाज में जो कुछ भी चल रहा है वो उसको देखता है, वो उसके अंदर धीरे धीरे अंकित होने लग जाता है। हमें पता नहीं चलता, हम जाने अनजाने में बच्चे, बच्चों के बारे में बात कर रही हूँ, जाने अनजाने में वो इतना टीवी देखते हैं, इतना मोबाइल करते हैं, अगर रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं आपके घर में तो बच्चे समाज के अंदर, स्कूलों के अंदर काफ़ी डिस्कशंस चल रही हैं। तो जो वो कचरा जाने अनजाने रूटीन में वो लेते हैं, वो कचरा जो है अगर ध्यान करते रहेंगे तो साथ के साथ साफ होता रहेगा, तो उनको बर्डन कम लगेगा। अगर वो ध्यान नहीं करते तो उनके पास उनका पास्ट तो है ही है, परंतु जो आज भी वो उठा रहे हैं बाहर समाज से, अपने फ्रेंड सर्कल से या स्कूल से, तो वो उनके पास और भारी होता चला जाएगा और संभालना मुश्किल होगा। इसलिए बच्चे ध्यान पाँचवीं से पाँच साल के बच्चे से ही ध्यान करना शुरू कर देंगे तो वो उनको बेनिफिटेड एक तो स्कूल उसमें भी आएगा, और दूसरा वो क्या करने आए थे, उनकी रुचि किस चीज़ में है, उनको वो भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगी।